दीपावली कब है जाने धनतेरस, दिवाली, भाई दूज की सही तारीख, दीपावली कब मनाई जाएगी, इस बात की चर्चा अभी से शुरू हो गई है और लोगों के बीच में दीपावली की डेट को लेकर भ्रम की स्थिति बनी हुई है। दीपावली इस साल 31 अक्टूबर को मनाई जाएगी। आइए आपको बताते हैं क्यों यह असमंजस की स्थिति बनी और साथ ही धनतेरस से लेकर दीपावली तक का पूरा शेड्यूल भी आपको बताते हैं। जानिए किस दिन है धनतेरस, छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली, goverdhan puja और भाई दूज। दीपावली की डेट को लेकर इस बार लोगों के बीच में भारी कंफ्यूजन है। दीपावली ऐसा त्योहार है जिसका सभी को पूरे साल बेसब्री से इंतजार रहता है। दीपावली पूरे पाँच दिन का उत्सव है जो कि धनतेरस से लेकर भाई दूज तक मनाया जाता है। मगर इस बार बड़ी दीपावली कब मनाई जाएगी, इसको लेकर लोगों के बीच में लगातार असमंजस की स्थिति बनी हुई है। वैदेही ऋषिकेश और विश्वविद्यालय पंचांग के अनुसार दीपावली का पर्व 31 अक्टूबर को सर्वसम्मत रूप से मनाया जाना चाहिए। आइए इस संबंध में हम आपको विस्तार से बताते हैं कि दीपावली की तिथि कब से कब तक है और साथ ही देखते हैं दीपावली का पूरे पांच दिन का कैलेंडर। धनतेरस कब है? धनतेरस कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाई जाती है। इस साल धनतेरस 29 अक्टूबर मंगलवार को मनाई जाएगी। इस दिन सोने चांदी के आभूषण और नए बर्तन खरीदने की परंपरा बरसों से चली आ रही है। धनतेरस का पर्व भगवान धन्वंतरी की जयंती के रूप में मनाया जाता है। इस दिन धन के देवता कुबेर जी के साथ ही धन की देवी माँ लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा की जाती है। धनतेरस के शुभ अवसर पर घर में नई झाड़ू और धनिया लाने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर पूरे साल धन समृद्धि बढ़ाती हैं और कृपा बरसाती हैं। इस दिन बहुत से लोग अपने घर में रोजाना के प्रयोग की नई इलेक्ट्रॉनिक चीजें भी लाते हैं। छोटी दीपावली हनुमान जयंती नरक चतुर्दशी कब है? कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष चतुर्दशी तिथि को छोटी दिवाली मनाई जाती है। छोटी दिवाली इस बार 30 अक्टूबर को मनाई जाएगी। इसे नरक चतुर्दशी भी कहते हैं। इस दिन पौराणिक मान्यताओं के अनुसार हनुमान जी की जयंती भी मनाई जाती है। साथ ही इसे रूप चौदस और छोटी दिवाली भी कहते हैं। इस दिन दक्षिण दिशा में यम देवता के नाम का दीपक भी जलाया जाता है। साथ ही इस दिन हनुमान जी को बूंदी के लड्डू का भोग लगाना और चोला चढ़ाना भी बहुत शुभ माना जाता है। बड़ी दीपावली कब है?
दीपावली इस साल 31 अक्टूबर दिन गुरुवार को मनाई जाएगी। वैदेही ऋषिकेश और विश्वविद्यालय इन तीनों पंचांगों में दी गई जानकारी के अनुसार दीपावली का पर्व सर्वसम्मत रूप से 31 अक्टूबर को मनाया जाना चाहिए। दरअसल दीपावली का त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है और प्रदोष काल के बाद दीपावली की पूजा की जाती है। पंचांग के अनुसार इस साल अमावस्या तिथि 31 अक्टूबर को दोपहर के बाद तीन बजकर बावन पर शुरू होकर एक नवंबर को शाम छह बजकर सोलह मिनट तक रहेगी, यानी कि 31 अक्टूबर की रात को अमावस्या तिथि विद्यमान रहेगी। इसलिए 31 अक्टूबर की रात को ही दीपावली मनाना तर्कसंगत होगा। 31 अक्टूबर को रात में ही लक्ष्मी पूजन, काली पूजन और निशित काल की पूजा की जाएगी। मध्य रात्रि की पूजा भी 31 अक्टूबर की रात को ही करना सर्वमान्य होगा, जबकि अमावस्या से जुड़े दान पुण्य के कार्य और पितृकर्म आदि 1 नवंबर को सुबह के वक्त करना उचित होगा। गोवर्धन पूजा अन्नकूट कब है? गोवर्धन पूजा दीपावली के अगले दिन होती है। इसे अन्नकूट पर्व के नाम से भी जाना जाता है। गोवर्धन पूजा 2 नवंबर की जाएगी। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार द्वापर युग में भगवान कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को अपनी एक उंगली पर उठाकर सभी मथुरावासियों को भीषण वर्षा से रक्षा की थी। तब से इस पर्व को गोवर्धन पूजा के रूप में हर साल मनाते हैं। इस दिन भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है और अन्नकूट का भोग लगाया जाता है। भाई दूज कब है? भाई दूज दीपावली के महोत्सव का आखिरी दिन होता है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया को भाई दूज का पर्व मनाया जाता है। इस साल भाई दूज 3 नवंबर को मनाई जाएगी। इसे यम द्वितीया भी कहते हैं। इस दिन यमराज की यमुना ने अपने भाई को सबसे पहले तिलक किया था। तभी से हर साल इस शुभ मौके पर बहनें अपने भाइयों को टीका करती हैं और उनकी दीर्घायु की कामना करती हैं।